खेमंद्री अशोग गहलोद और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष गोविल सिंग डोटासरा की अध्यक्षता में सुमवार को राजधानी जैपूर के होटल क्राक्स आमेर में महंगाई पर महामंधन किया गया। इस दोरान सीएम गहलोद ने महंगाई को लेकर भाजपा को जम कर घेरा। महौल एकदम राजनितिक था। दरजनों कारेकरता इस बैठक में पहुचे। इसके बाद सबने इत्मिनान से 700 रुपे की प्लेट में खाना खाया। यदि सीएम को पता होता तो शायद थोड़ा चि स्तंबर को दिल्ली में कॉंग्रेस महंगाई पर हलाबोल रैली का आयुजन करेगी। जिसमें राजिस्थान को 50,000 लोगों की भीड जुटाने का लक्षय दिया गया है। जिसकी तैयारी को लेकर जैपुन में ये बैठक आयुजित की गई। हलाबोल रैली को लेकर 25 अगस को पहले जिराध्यक्षों के साथ बैठक की जाएगी। इसके बाद 27 अगस को विधानसबा और ब्लॉक इस्तर पर बैठके आयुजित की जाएगी। इसके बाद 4 सितंबर को कारेकरता दिल्ली कूच करेंगे। कारेकरताओं को संभूधित करते हुए गोविन सिंग डोटा करता केंद सरकार के खिलाफ गाउं गाउं धानी धानी जाकर जन जागरन अभियान चलाएगा। पचास हजार के लगबग हमने टार्गेट रखा है कि हम राजस्तान से उस दिल्ली की 4 सितंबर की कॉंग्रेस की जो महिंगाई के खिलाफ हला बोल रहे हैं उसमें बाग लेंगे और इनको मजबूर करेंगे कि आप महिंगाई कम कीजिए अगर ये महिंगाई कम नहीं करते ह हैं तो देश के जनता इनको 2024 के अंदर आइना दिखा देगी तो वहीं सीएम गहलोत ने कहा कि जिस प्रकार से आटे दाल पर जीएस्टी लगाई गई है महिंगाई को लेकर पूरा देश केंद्र सरकार का विरोध कर रहा है देखी ने असा बात कह दिया आपको मक्छदाबी की मिटेग यही था कि महिंगाई विरोध कारी और जीएस्टी जिस प्रकार से लगई गई है आटे पर दाल पर दाई पर महिंगाई को लेकर कॉंग्रेस की यह र KIRBY कितनी सफल होगी यह तो आने वाली 4 सितंबर ही बताएगी महंगाई को लेकर कॉंग्रिस की है रेली कितनी सफल होगी यह तो आने वाली 4 सितंबर ही बताएगी बाकी जिस तरह से जैपूर के एक 5 स्टार होटल में यह बैटक आयजित की गई और उसके लाखों रुपे खर्च किये गए, वो कही न कही कॉंग्रिस पर एक सवाल खड़ा करती है Bureau Report राजिस्थान तक झाल